हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है इस वीडियो में। मेरा नाम परवेज़ है और इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि VLOOKUP का इस्तेमाल कैसे किया जाता है। VLOOKUP एक बहुत ही ज़रूरी फंक्शन है एक्सेल में और इसको Vertical Lookup भी बोलते हैं। तो इसका इस्तेमाल एक बड़े डेटा सेट से इम्पॉर्टेंट इंफॉर्मेशन या जो भी रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन है वो रिट्रीव करने के लिए किया जाता है। सो, मेरे पास एक ये डेटा सेट है। आप देख सकते हैं कि इसमें इंडियन स्टेट्स के नाम हैं और फिर इनके इनिशियल्स, देन कैपिटल और मेजर सिटी, जैसे उत्तर प्रदेश का कैपिटल सिटी लखनऊ है, सिमिलरली उड़ीसा का कैपिटल और मेजर सिटी भुवनेश्वर है। सिमिलरली स्टेट्स का area, population, population density and sex ratio. So इस डेटा सेट में टोटल 36 स्टेट्स हैं, states and union territories both. So ये मेरे पास कुछ क्वेश्चंस हैं और हम VLOOKUP का इस्तेमाल करके इस डेटा से ये जो रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन है वो फेच करेंगे। सो, आइए देखते हैं कि VLOOKUP का इस्तेमाल कैसे किया जाता है। नाउ जो पहली रिक्वायरमेंट है, what is the capital major city of following states. So यहाँ पे जो स्टेट्स का नाम होगा हमें उसका कैपिटल और मेजर सिटी यहाँ पे पॉपुलेट करनी है। So let's do one thing, data validation का यूज़ करके हम सारे स्टेट्स का नाम यहाँ पे पॉपुलेट करेंगे। यहाँ पे लिस्ट सेलेक्ट करेंगे, सारे स्टेट्स का नाम सेलेक्ट करेंगे। ओके, अब यहाँ पे जितने भी स्टेट्स हैं उनका नाम यहाँ पे ड्रॉप डाउन से सेलेक्ट कर सकते हैं। सपोज़ यहाँ पे हमने केरला सेलेक्ट किया है। अब यहाँ पे हमें केरला का जो कैपिटल और मेजर सिटी है वो फाइंड करना है। सो VLOOKUP फॉर्मूले का यूज़ करने के लिए सबसे पहले इक्वल प्रेस करेंगे, या एक्सेल में कोई भी फार्मूला जब हम यूज़ करते हैं तो सबसे पहले इक्वल प्रेस करते हैं। उसके बाद टाइप करेंगे VLOOKUP, इस पर डबल प्रेस करेंगे सो ऑटोमेटिक VLOOKUP हमें आई मीन एक्सेल सजेस्ट करता है कि VLOOKUP का जो syntax है, जो रिक्वायरमेंट है वो ये है। सो, सबसे पहले लुकअप वैल्यू सेलेक्ट करनी है। सो लुकअप वैल्यू ये है, this cell J seven comma then table array select करनी है हमें। सो, हमारी टेबल अरे इस पूरे टेबल को सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद फिर कॉमा, जो थर्ड रिक्वायरमेंट है वो है column index number. So column index number वो कॉलम है, उस कॉलम का नंबर है जिसमें हमारी रिक्वायर्ड रिक्वायर्ड वैल्यू एग्जिस्ट करती है। सो, इस सिनेरियो में, इस पूरे टेबल अरे में जो हमारी रिक्वायर्ड कॉलम है वो ये है। सो, इसका कॉलम नंबर हुआ वन टू एंड थ्री। सो हम यहाँ पे थ्री प्रेस करेंगे। उसके बाद जो नेक्स्ट criteria है वो है ट्रू और फॉल्स। हम एग्जैक्ट मैच सर्च करें कर रहे हैं या फिर अप्रॉक्सीमेट मैच सर्च कर रहे हैं। सो, हमें एग्जैक्ट मैच चाहिए, फॉल्स सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज करेंगे, इक्वल टू प्रेस करने के बाद यहाँ पे जो केरला का स्टेट है वो पॉपुलेट होके आ गया। अब हम यहाँ से दूसरे स्टेट्स को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। सपोज़ गुजरात, गुजरात की राजधानी गांधीनगर, हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश की जो राजधानी है वो है Shimla, and so on. So now let's move और हम ये देखते हैं कि VLOOKUP कैसे काम करता है। सो, जब हमने VLOOKUP का फॉर्मूला लगाया, सो सबसे पहले VLOOKUP जो LOOKUP वैल्यू है वो फर्स्ट कॉलम में फाइंड आउट करेगा। सो, ये रही केरला की वैल्यू ए फोर्टीन सेल में। उसके बाद जो हमारी रिक्वायर्ड वैल्यू है यानी कि जो कैपिटल और मेजर सिटी है वो थर्ड कॉलम है। सो, ये थर्ड कॉलम में जो केरला की करस्पॉन्डिंग वैल्यू है वो हमारी रिक्वायर्ड वैल्यू है तिरुवनंतपुरम। लिया। अब हम सेकेंड क्वेश्चन पे चलते हैं। What is the capital and population of north north east states. So ये हमारे सात नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स हैं। हमें इनकी capital, major city and population retrieve करनी है। सो let's start. हम स्टार्ट करेंगे VLOOKUP फॉर्मूले से। LOOKUP वैल्यू सेलेक्ट करेंगे, कॉमा टेबल अरे। नाउ हम इंटायर टेबल को सेलेक्ट करेंगे। नाउ अब जो ये फॉर्मूला है वो हमें नीचे ड्रैग करना है। सो हम यहाँ पे ये जो हम टेबल अरे है हम इसको लॉक कर देंगे। F4 प्रेस करेंगे तो ये टेबल अरे लॉक हो जाएगा। कॉमा कॉलम इंडेक्स नंबर, तो कॉलम इंडेक्स नंबर यानी कि जो हमारा कैपिटल और मेजर सिटी है वो थर्ड कॉलम है। सो हम थ्री प्रेस करेंगे। आ, हमें एग्जैक्ट मैच चाहिए, सो फॉल्स।
सो आसाम की राजधानी आ गई दिसपुर। अब हमें इस फॉर्मूले को नीचे ड्रैग करना है। अब हम देख सकते हैं कि ये आ, सारी वैल्यू हमें शो हो रही है। त्रिपुरा की आ, जो राजधानी है वो अगरतला है। हम इसको वेरीफाई भी कर सकते हैं। त्रिपुरा की राजधानी अगरतला। सो now similarly हम पॉपुलेशन भी फाइंड आउट करेंगे। VLOOKUP, lookup value is this, table array, lock the table. Now column index number, जो पॉपुलेशन का कॉलम इंडेक्स नंबर है वो है one two three four and five. तो हम यहाँ पे फाइव प्रेस करेंगे, कॉमा एग्जैक्ट मैच, फॉर्मूले को ड्रैग करेंगे। So now capital and population यहाँ पे हमने फाइंड आउट कर लिया है। नाउ ये जो हमारा थर्ड क्वेश्चन है उसमें हम डायनामिक LOOKUP का इस्तेमाल करेंगे। सपोज यहाँ से मैं सेलेक्ट करूँ स्टेट्स और यहाँ से जो स्टेट्स का criteria है वो सेलेक्ट करूँ, सपोज एरिया। सो इस स्टेट्स का एरिया यहाँ पे पॉपुलेट होके आना चाहिए। सो VLOOKUP का यूज़ करके इसको कैसे अचीव करेंगे वो हम देखते हैं। So VLOOKUP, lookup value, table array के लिए हम पूरा टेबल सेलेक्ट करेंगे। हम इस टेबल को लॉक भी कर सकते हैं। नाउ अब हमें कॉलम इंडेक्स नंबर सेलेक्ट करना है। सो कॉलम इंडेक्स नंबर इस केस में फिक्स नहीं है। अगर सपोज हमें एरिया चेक करना है तो हमारा कॉलम नंबर हुआ one two three and four. अगर हमें सेक्स रेशियो जानना है सो हमारा कॉलम नंबर होगा one two three four five six and seven. So column number change होता है हमेशा इस केस में। So to achieve a dynamic column number हम एक Excel function का यूज़ करेंगे, मैच। सो मैच फंक्शन की जो रिक्वायरमेंट है वो है सबसे पहली lookup value. So lookup value ये रही, कॉमा LOOKUP अरे। सो जो मैच फंक्शन का जो LOOKUP अरे है वो है from A one to G one. हम इसको भी लॉक करेंगे।
नाउ इसमें हमें, इसमें भी हमें एग्जैक्ट मैच चाहिए, ब्रैकेट क्लोज। ये हमारा मैच फंक्शन कंप्लीट हो गया है, कॉमा। Now VLOOKUP में हम एग्जैक्ट मैच सर्च कर रहे हैं। सो ये हमारा फार्मूला काम कर रहा है। सपोज़ यहाँ पे हमने आसाम सेलेक्ट किया हुआ है, तो इसका एरिया है seventy nine thousand, I think ये स्क्वायर किलोमीटर में है। सो हम यहाँ से स्टेट्स का नाम सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ से कैपिटल सिटी जान सकते हैं, Srinagar. Area is I think is two lakh twenty two thousand two hundred thirty six, I think ये स्क्वायर किलोमीटर में है। I don't know, मतलब please ignore the correctness of the information, ये सिर्फ एग्जाम्पल के लिए मैंने डेटा सेट लिया है। Population is this. So I hope कि इस वीडियो में आपको कुछ नया सीखने को मिला है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.